तो दोस्तों आज की वीडियो में आप देख सकते हो कि भाई मेरे पास ये छोटी-छोटी कोब लाइट है और आज की वीडियो के अंदर हम इसी कोब लाइट का यूज करके एक बहुत ही बढ़िया पोर्टेबल लाइट बनाने वाले हैं। सबसे पहले हमें एक बॉक्स ही होगा। तो मेरे पास फ्रेंड ये जो हमारी आर्टिफिशियल ज्वेलरी वगैरह आती है तो उसके अंदर कुछ इस टाइप के बॉक्स निकलते हैं छोटे-छोटे। तो यहाँ पे मैं उसी बॉक्स का यूज कर रहा हूँ, बिल्कुल छोटा सा ही बॉक्स है। तो यहाँ पे हम इसी के अंदर ही सारा सिस्टम फिट करने वाले हैं। तो यहाँ पे हमें क्या करना है फ्रेंड, सबसे पहले ये जो लाइट है इसको हमें यहाँ पे फिट करना है कुछ इस तरीके से। देखिए इस तरीके से हम लाइट को फिट करेंगे, ये यहाँ पे हम बराबर से फिट कर लेंगे इसको, इस तरीके से करेंगे। तो हमें क्या करना है, अब इसके साइड में हमें हल्की हल्की फेविक्विक डाल देना है ताकि ये लाइट हमारे अच्छे से चिपक जाए। तो मैं क्या करता हूँ फ्रेंड, ये मेरे पास फेविक्विक है और इस फेविक्विक को हम साइड में हल्का हल्का डाल देंगे ताकि ये साइड से बिल्कुल अच्छे तरीके से चिपक जाए। तो यहाँ पे हम हल्की हल्की फेविक्विक ऐसे डाल देंगे। देखिए इस तरीके से हमें फेविक्विक डालनी है, अपने आप ही अंदर की तरफ पूरी चली जाएगी, आपको हल्की हल्की डाल देनी है। तो इस तरीके से देखिए फ्रेंड यहाँ पे हमने फेविक्विक डाल दी है। अब ये जो लाइट है ये हमारी यहाँ पे चिपक गई है। अब इसके अंदर देखिए फ्रेंड हमें सबसे पहले कनेक्शन करने हैं। तो कनेक्शन करने के लिए मैं आपको बता दूं कि इसके अंदर क्या है, इस लाइट के अंदर देखिए ये हमारा प्लस का पॉइंट है, ये माइनस का पॉइंट है, ये प्लस का, ये माइनस, ये प्लस और ये माइनस। तो हमें क्या करना है, इसके जो कनेक्शन करने हैं वो पैरेलल में करने हैं। अब पैरेलल में कनेक्शन किस तरीके से होते हैं, पैरेलल के अंदर हम क्या करेंगे, सभी लाइटों के जो प्लस प्लस हैं उसको एक बार से जोड़ देंगे और जो माइनस माइनस है उसको एक बार से जोड़ देंगे। तो मैं क्या करता हूँ, फटाफट इसके कनेक्शन पैरेलल में कर लेता हूँ। ये देखिए फ्रेंड यहाँ पे मैंने सभी लाइट को पैरेलल में जोड़ लिया है। आप देख सकते हो ये एलईडी का हमारा प्लस है, तो इस वायर को मैंने दूसरे एलईडी के प्लस के साथ में जोड़ा और फिर यहीं से इस वायर को मैंने तीसरे एलईडी के प्लस के साथ में जोड़ दिया। और इसी तरीके से देखिए ये हमारे एलईडी का माइनस है, तो यहाँ से वायर हमारे दूसरे एलईडी के माइनस के साथ में जुड़ी और यहीं से ये तीसरे एलईडी के माइनस साथ में जुड़ गई। तो यहाँ पे देखिए ये हमारी प्लस की वायर होगी और ये हमारी माइनस की वायर होगी। और यहाँ पे मैंने जम्फर वायर यूज करी है फ्रेंड, जो कि इस टाइप की हमारी कॉपर वायर होती है। और ये रील आपको किसी भी मोबाइल रिपेयरिंग की शॉप पे 10 से 15 रुपए के अंदर मिल जाएगी। मैंने यहाँ पे मोटी वायर का यूज नहीं करा क्योंकि यहाँ पे जगह पहले से ही बहुत कम है, तो इसलिए हम जम्फर वायर का यूज कर रहे हैं। अब उसके बाद हमें क्या करना है फ्रेंड, उसके बाद हमें एक छोटा सा स्विच लेना है। तो ये मेरे पास स्विच है और ये स्विच आपको किसी भी इलेक्ट्रॉनिक शॉप पे 5 रुपए के अंदर बड़े आराम से मिल जाएगा। तो हमें क्या करना है, इस स्विच को देखिए हम यहाँ पे लगाएंगे कुछ इस तरीके से। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, पहले हम दो छोटे-छोटे होल कर लेते हैं और उसके बाद इसे फेविक्विक से चिपका लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए ये जो हमारा स्विच है यहाँ पे चिपक गया है। अब ये स्विच हमारा लग गया है तो अब हमें क्या करना है, इसके साइड में और इसके साइड में एक छोटे छोटे दो होल करने हैं। तो यहाँ पे देखिए होल करने के लिए फ्रेंड हम क्या करेंगे, इस टाइप का देखिए मेरे पास ये लाइटर है, इससे हम इसको गर्म करते हैं पहले। ये देखिए मैं इसको गर्म कर रहा हूँ क्योंकि मेरे पास छोटी ड्रिल नहीं है फ़िलहाल, तो हम इस तरीके से इसको गर्म कर रहे हैं। और गर्म करने के बाद ये आसानी से हमारी यहाँ पे छेद हो जाएगा, क्योंकि ये जो प्लास्टिक होता है काफ़ी हार्ड होता है, तो इसको अगर हम जोर लगाएंगे तो ये क्रैक हो सकता है। तो इसलिए हम इसी तरीके से इसको गर्म कर ले रहे हैं। और गर्म करने के बाद देखिए फ्रेंड इस तरीके से हम यहाँ पे होल करेंगे। एक छोटा सा हमें होल करना है, तो ये देखिए बड़े आराम से यहाँ पे होल हो गया। ये देखिए यहाँ पे हमारे दोनों साइड होल हो चुके हैं। अब हमें क्या करना है, इसमें से जो हमारी प्लस वाली वायर है, जैसे कि ये हमारी प्लस वाली वायर है, इसको हम दोनों में से किसी एक होल में से निकालना है। तो हम यहाँ से इसको निकालेंगे इस तरीके से। देखिए मैंने इसको निकाल लिया और इस वायर को निकालने के बाद हम इसी पॉइंट के साथ में सोल्डिंग कर देंगे। तो इसको हम देखिए इस तरीके से वायर को थोड़ा सा हम ऊपर की तरफ करेंगे। काफ़ी हल्की वायर होती है तो इसलिए आपको ध्यान से इसके अंदर सोल्डिंग करनी है। इस तरीके से हमने करा और करने के बाद हम यहाँ पे हल्की सी पेस्ट लगाएंगे। देखिए हल्की सी हमें पेस्ट लगा लेनी है, क्योंकि इस वाले स्विच के अंदर ये होता है कि आपको ज़्यादा देर आयरन को टच नहीं करना, आपको हल्का सा टच करना है, क्योंकि ज़्यादा देर आयरन को टच करोगे तो ये स्विच भी हमारा इस टाइप का ख़राब हो जाता है। तो यहाँ पे इस तरीके से ये देखिए मैंने इसको जोड़ दिया। तो हमारी एक वायर यहाँ पे लग गई है प्लस वाली। अब उसके बाद हमें क्या करना है फ्रेंड, एक और वायर का टुकड़ा लेना है। तो ये देखिए मेरे पास ये पतली वायर का टुकड़ा है, तो इसको हम इस होल से निकालेंगे। ये जो दूसरा होल है यहाँ से इसको निकालेंगे और यहाँ पे देखिए इस तरीके से निकालने के बाद इसको भी हम उसी तरीके से सोल्डिंग करेंगे। तो यहाँ पे भी मैं हल्की सी पेस्ट लगा लेता हूँ। पेस्ट आपको ज़रूर लगानी है जब भी आप स्विच के अंदर वायर जोड़ रहे हो या फिर कहीं पे भी वायर जोड़ते हो तो आपको पेस्ट ज़रूरी होती है लगानी। यहाँ पे देखिए बड़े आराम से हमारी सोल्डरिंग हो गई है। तो यहाँ पे हमने स्विच का भी कनेक्शन कर लिया। अब उसके बाद देखिए फ्रेंड यहाँ पे इस लाइट को हमें रिचार्जेबल बनाना है। तो रिचार्जेबल बनाने के लिए यहाँ पे मेरे पास टी पी चालीस छप्पन ये मॉड्यूल है और ये जो मॉड्यूल है हमारे पास सी टाइप का, इसके अंदर जैक लगा हुआ है, ये सी टाइप वाला है। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, इस मॉड्यूल को देखिए हमें कुछ इस तरीके से इसके अंदर फिट करना है। तो ये जो वायर है इसको हम इस तरीके से हल्का हल्का अंदर की तरफ कर देंगे। देखिए इनके अंदर क्या होती है कि पॉलिश चढ़ी होती है तो ये आपस में टच भी हो जाएंगी, तो यहाँ पे शॉर्टिंग नहीं होगी। कभी आप सोचो कि इन्होंने वायर ऐसी लगा दी तो इसमें शॉर्ट हो जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है क्योंकि इसके अंदर पॉलिश होती है। तो यहाँ पे देखिए कुछ इस तरीके से हम अपने चार्जिंग मॉड्यूल को लगाएंगे। यहाँ पे इस तरीके से हमें लगाना है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है, मार्कर से इस तरीके से निशान लगा लेंगे। देखिए हल्का हल्का हमें निशान लगा लेना है।
ये देखिए इतना हमने निशान लगा लिया। अब इसी के साइज़ की हम यहाँ पे कटिंग कर लेंगे ताकि चार्जिंग पिन थोड़ी सी हमारी बाहर आ जाए। तो मैं फटाफट इसको ब्लेड से कट कर लेता हूँ। ये देखिए यहाँ पे मैंने चार्जिंग पिन के लिए प्लास्टिक को कट कर लिया है। अब यहाँ पे हमारी जो चार्जिंग पिन है इसके अंदर बिल्कुल बढ़िया तरीके से फिट आ जाएगी। ये देखिए इस तरीके से यहाँ पे हमारी चार्जिंग पिन आ चुकी है। तो यहाँ पे अब हम क्या करते हैं, हल्की सी हमें फेविक्विक इसके नीचे लगानी है। देखिए इस तरीके से हमें फेविक्विक लगानी है। ये देखिए इस तरीके से हमने फेविक्विक को लगाया और फेविक्विक को लगाने के बाद हमें इसको इस तरीके से बराबर से रख के चिपका लेना है। देखिए इस तरीके से इसको हम लगाएंगे और लगाने के बाद इस तरीके से हम इसको फिक्स कर लेंगे। तो यहाँ पे ये जो हमारी चार्जिंग पिन है यहाँ पे बाहर की तरफ आ चुकी है। तो इसको मैं एक बार थोड़ा सा सूखने देता हूँ। ये देखिए फ्रेंड, ये टी पी चालीस छप्पन मॉड्यूल हमारा अच्छी तरीके से चिपक गया है। तो यहाँ पे ये हमारा लग गया। अब उसके बाद देखिए यहाँ पे हमें इसके कनेक्शन करने हैं। तो कनेक्शन देखिए बिल्कुल आसान है इस टी पी चालीस छप्पन मॉड्यूल के अंदर। तो यहाँ पे मैं आपको दिखा भी दूँ। तो यहाँ पे देखिए फ्रेंड, ये जो पॉइंट है इस पे आप देख सकते हैं आउट माइनस लिखा हुआ है और यहाँ पे बी माइनस लिखा हुआ है। इसी तरीके से देखिए यहाँ पे हमारे दो पॉइंट हैं, तो इस वाले पॉइंट पे हमारा आउट प्लस लिखा है और यहाँ पे बी प्लस लिखा हुआ है। तो ये जो बी प्लस और बी माइनस है यहाँ पे तो हमारी बैटरी वाली वायर आएगी और ये जो आउट प्लस और आउट माइनस है यहाँ पे हमारी एलईडी की प्लस माइनस वाली वायर आएगी। तो ये जो हमारा स्विच से वायर आ रहा था, ये जो स्विच से हमने वायर को जोड़ा था, इस वायर को हम कहाँ पे जोड़ेंगे, इसको हम जोड़ेंगे आउट प्लस पे। और ये जो हमारी एलईडी की माइनस वाली वायर है इसको हम जोड़ेंगे आउट माइनस पर। तो मैं फटाफट यहाँ पे वायर को जोड़ लेता हूँ। यहाँ पे आउट प्लस और आउट माइनस वाली वायर मैंने जोड़ ली है। अब उसके बाद देखिए फ्रेंड हमें क्या करना है, उसके बाद हमारा बी प्लस और बी माइनस है, तो यहाँ पे हमें बैटरी की वायर जोड़नी है। तो इस लाइट को जलाने के लिए देखिए फ्रेंड हम इस छोटी वाली बैटरी का यूज़ करने वाले हैं, क्योंकि ये जो हमारी बॉडी है ये भी काफ़ी छोटी है, तो इसी के हिसाब से हम यहाँ पे बैटरी यूज़ करेंगे। तो ये जो बैटरी है ये हमारी 3.7 वोल्टेज की बैटरी होती है और ये जो हमारे आजकल ब्लूटूथ वाले नेक बैंड वगैरह आते हैं उसके अंदर ये बैटरी हमारी यूज होती है। और ये बैटरी आपको किसी भी मोबाइल रिपेयरिंग दुकान पे बड़े आराम से बैटरी मिल जाएगी। तो यहाँ पे हम इस बैटरी को क्या करेंगे, कुछ इस तरीके से साइड में फिक्स कर देंगे। देखिए इस तरीके से फेविक्विक को हल्की से लगा के इसको फिक्स करेंगे और इसके बैटरी के कनेक्शन कर देंगे। तो देखिए फ्रेंड यहाँ पे मैंने बैटरी की प्लस माइनस वाली वायर को भी जोड़ दिया है। तो इस तरीके से फ्रेंड हमारी इस पोर्टेबल लाइट के जो कनेक्शन है वो कंप्लीट हो चुका है। तो अब हम क्या करेंगे, जो इसके ऊपर की ये बॉडी है इसको हम इसके ऊपर फिट कर देंगे। देखिए इसको फिट करना बिल्कुल आसान है और इस तरीके से फिट करने के बाद आप देख सकते हो इसके अंदर की सारी चीज़ें हमें दिखाई दे रही है, इसकी प्लेट दिखाई दे रही है, इसकी बैटरी और इसकी लाइट सब कुछ हमें ऊपर से ही दिखाई दे रहा है। तो ये इसकी बहुत ही अच्छी चीज़ है, सब कुछ हमें बाहर से दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ कि ये लाइट अब चार्ज कैसे होगी। तो ये देखिए फ्रेंड मेरे पास ये सी टाइप चार्जर की पिन है, तो चलिए इसको हम चार्ज लगा के देखते हैं।
तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से मैं चार्ज लगा रहा हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड, जैसे मैंने इसको चार्ज लगाया तो आप देख सकते हो कि हमारी रेड कलर की यहाँ पे लाइट जल रही है। तो इससे हमें क्या पता चल रहा है कि हमारी बैटरी फ़िलहाल अभी चार्ज हो रही है। और जब हमारी बैटरी फुल हो जाएगी फ्रेंड तो इसके अंदर नीली लाइट जलने लगेगी। तो इससे हमारी जो बैटरी है ये जल्दी से ख़राब भी नहीं होगी और काफ़ी लंबे टाइम तक इसकी बैटरी हमारी चलेगी। तो इस तरीके से तो आपको इसको चार्ज करना है। अब चलिए इसकी हम रोशनी वगैरह देखते हैं। तो ये हमने जो स्विच लगाया इसको हम प्रेस करेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड, जैसे मैंने स्विच को प्रेस करा तो आप देख सकते हो हमारी सभी एलईडी यहाँ पे बिल्कुल बढ़िया तरीके से फुल रोशनी में काम कर रही है। लेकिन वीडियो के अंदर हो सकता है कि आपको रोशनी इसकी कुछ खास ना लगे, उसका कारण है मेरे ऊपर 50 वाट की लाइट लगी है। तो मैं एक बार अपने ऊपर वाली लाइट को बंद कर देता हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड, जैसे मैंने अपने ऊपर वाली लाइट को बंद करा तो अब आप देख सकते हो कि हमारी इस पोर्टेबल लाइट की जो ब्राइटनेस है काफ़ी तेज़ है और इस लाइट का यूज आप छोटे-मोटे काम के लिए बड़े आराम से कर सकते हो। और सबसे अच्छी बात है इस लाइट की कि इसका जो साइज़, क्योंकि ये जो साइज़ है ये बिल्कुल माचिस की डिब्बी के बराबर है और इसको कहीं पे भी ले जाना लाना बहुत ही आसान है। तो इस तरीके से फ्रेंड ये हमारी पोर्टेबल लाइट काम करती है। तो चलिए फ्रेंड फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।